सच्छी अकाल नमस्ते वेलकम बैक टू मैं चैनल देखें कई कई लोगों का कोशन रहता है कि हमारे डिश्वाशर में बरतन है जो अच्छी तरह से क्लीन नहीं हो रहे और कुछ लोगों का कहना होता है कि जो टॉप पास्किट होती है जो कटलरी रैक रहता है उसमें से उनके बरतन नहीं क्लीन हो रहे यानि कि जो स्पून वगएरा जो डालते हैं चाहिकी च्छनी वगएरा तो वह अच्छी से क्लीन नहीं हो रहे तो हम लोग क्या करें तो देखें जितना मुझे आईडिया है आज मैं आपके साथ शेयर करूंगे कि बरतन आपको कैसे कैसे डालने अच्छी तरह सी क्लीन हो जैसे मैं डालती हूं मैं आपको बताऊंगी बरतन डालकर नहीं दिखाऊंगी क्योंकि मैंने अभी बरतन नहीं है हमारे वाश करने वाले लेकिन मैं आपको पूरी डीटेल के साथ बताऊंगी आपको बरतन कैसे कैसे डालने है और चलिए उससे प करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि वीडियो को एंड तक जरूर देखना बिल्कुल भी स्किप मत करना और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना साथ में देगे आपको बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना जिससे मेरे आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचेगा और अगर आप ब्यूटी से रिलेटिड वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे दूसरे चैनल पर जाके मेरी ब्यूटी से रिलेटिड वीडि तो यह इतवारज ईस्च दिश वॉशमोर क स्केटी टलद करें होाई कोई तरह रसी पो आगे अपको बताती हूतों अभी बर्तन में दैया है कैसे कंच-काइब कि ठीजंग 15-2. अभी तक मैंने आदे बरतन तो यूज़ कर लिए है मैं क्या करती हूँ बरतन जब भी वाश हो जाते हैं तो उसके बाद में मैं निकालती नहीं इसमें ही रहने देती हूँ जैसे जैसे मुझे बरतन लगते हैं बरतन यहां जो पैबिने नगाएयट का तूरा को वैसे निकाल कर इस एस बरतनों करती है। ना कोई हम इसमें शीनर वगेरा डालते हैं, यह दूले हुए बरतन है, तो आप देख सकते हैं, बिना रिंसाट के बिना कोई शीनर के देखिए, अच्छे शाइन कर रहे हैं बरतन, तो चलिए जी, अब भी मैं यह दिखा देती हूं, यह मेरी उपरकी बास्धिट, यह भी मै जो चैघ corridor दाल है तो अब भी आते हैं जी हमारी में प्रोब्लمل पर के हमारे to can't clean होते देखे बरतन के क्यों नहीं clean होते यह तो आप आप ओवर्लोड कर देते हैं बरतनों को एक के उपर एक डाल देते हैं जैसे यह देखिए यह हमने यह पतीली शुटी रखी है और इसके उपर देखिए आप अगर ऐसे करके बरतन रख देंगे तो यह जो उपर का बरतन रहेगा वो क्लीन नहीं होगा क्योंकि इसमें से जो इसके आम्स रहते हैं इन में से निकलता है यह गोल घूमते हैं जब डिश्वाशर चालू होता है तो इन में से पानी निकलता है वो प्रेशर से हमारे जो बरतन है वाश होते हैं कोई इसमें ब्रश बगेरा नी एक्स्टर होता तो जो पानी का प्रेशर होता है उसी से बरत करते रहना है दो चार दिन के अंदर इसको क्लीन करते रहना है और उसके बाद यह जो हमारे इसका यह फैन होता है इसको भी क्लीन करते रहना है यह बहुत ही इसली निकल जाता है और इसके यह जो होल्स है इनको क्लीन करते रहना है आपको तो आपकी यह प्रॉब्लम सॉल्व अच्छे से द्यान रखना पड़ेगा आपको क्लीन रखना पड़ेगा और ओवर्लोडिंग नहीं करनी मैं आपको एक बर निकाल कर दिखा देती हूं क्योंकि मुझे मालू है आप यह कोशन जरूर करेंगे कि इसको निकाल कर नहीं दिखाया आपने बहुत ही इसली देखिए निकल जाता है यह देखिए आपको चेक कैसे करना है इसको उल्टा करना है और इसको इसके अंदर पानी डालना है और फिर आपको इसली पता चल जाएगा कि यह जो होल्स है इन में से अच्छे से प्रेशर से पानी आ रहा है कि नहीं अगर प और उसके बार आते हैं जी हमारी अपर बास्किट में ये जो कटलरी रेक रहता है इसमें तो देखिए जो लोगों को कहना है कि हां उनके स्पून्स बगएरा नहीं क्लीन हो रहे देखिए मैंने तो ऐसे ही डाल रखे है कैसे भी मैं डाल देती हूं और आराम से देखिए ये क स्पून्स बगएरा कैसे रखने है आपको कैसे लोड करना है इसको और उससे पहले में आपको बता देती हूं अगर आपके पास स्पून्स बगएरा जादे रहते हैं तो आप ये जो बास्किट मिलती है इसमें कटलरी बास्किट इसमें डाल कर सकते हैं स्पून्स बगएर काफी सार स्पुन्स आजाते हैं जांचालएं dubnaj- siblings, और ऐदाव कर दिखा पूलने हैं जगे तो 15-õ ए सोरा जाते हैं आप यह तो 10-10 के करीब ता- से यह हमें स्पून्स थे डाल सकते हैं और देखिए यह थोड़ी सी जगा मिलती है ना मैं इधर कुछ भी डाल देती हूं को टोरी बगेरा इधर मैं बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करती कोई भी जो स्पेस रहती है तो चलिए जी रेक हमारा पूरा खाली हो चुका है तो देखिए हमें इधर यह जो जगा बनी हुई है बस इधर हमें एड़ेस्ट करने हैं सब स्पून्स काफी सारी स्पून्स आ जाते हैं इसमें अगर आपको अच्छे से नहीं दिख रहा तो क्योंकि मैंने एक हाथ में मेरा मुबाइल पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ से मैं काम कर रही हूँ इसलिए अगर आपको नहीं क्रियर अच्छे से कुछ ऐसे दिख रहा तो उसके लिए मैं माफी चाहती हूँ तो देखिए इधर लगा सकते हैं इधर कुछ भी रख सकते हैं तो यह देखे जी हमारे यह नाइफ बगारा रह गए मैं तो नाइफ बगारा भी जो भी होते हैं इसमें डिश्वाशर में डाल देती हूँ तो देखिए इनको भी हमें बस ऐसे ही सेट कर कर रखना है अगर आप इसे कैसे भी डाल देंगे यह पतले हैं तो इसके अंदर से निकल कर नीचे गिर सकते हैं तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी तो इसलिए इनको आप ऐसे ही रखिए I hope जो जो मैंने बाते आपके साथ अभी शेयर की है आपको अच्छे से समझ आ गई होगी मेरे समझाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को प्लीस लाइक जुरूर कर देना अगर आपका अभी भी कोई कोश्चन है तो आप मुझे कॉमेंट करकर पोश सकते हैं मैं जुरूर रिप्लाई करूँगी और हो सके तो मैं उसके आपकी प्रॉब्लम के उपर वीडियो बनाने की कोशिश भी करूँगी तो अगर आप मेरी पहले की वीडियो देखना चाते हैं मैंने इस पे डिश्वाशर के बारे में तीन से चार शायद वीडियो पहले भी अप्लोड की हुई है उसमें काफी कुछ आपको सीखने को मिलेगा ये डिश्वाशर को कैसे लोड करते हैं बड़े से बड़े बरतन इसमें कैसे डाल सकते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उनका लिंक दे दिया है वो सब वीडियो का आप उदर जाकर चेक कर सकते हैं काफी कुछ आपको सीखने को मिलेगा मेरी वो वीडियो देखके तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो थोड नेक्स्ट वीडियो में बाइ-बाइ